श्री हमस नामक परमात्मा का प्रतिन दित्व महान मंत्र हम सो हम स्वाहा द्वारा किया जाता है जो स्वास का रूप है गरूड वहन परस्तित संपत्ति प्रदाता अस्ट बाहुयत भगवान श्रीकर मुर्ती शंक जपमाला पुस्तक एक ज्ञान मुद्रों से युक्त विद्ञान मूर्ती भगवान श्रीहयक ग्रीव श्रीसागर मंतन के समय में प्रदुर्बूत हुए धन्वंतरी मूर्ती ये स्वास्त प्रदाता है भगवान श्रीवेदिवाजी सत्यवेटी के पुत्र थे जिन्होंने वेदों का विभाजन किया और पुरान महाभारत और भ्रमसूत का लिखा गया है श्रीवद्री नारायन मंदिर हिमालय में स्तित थे इसे कुबिरपुरी के नाम से भी जाना जाता है यहाँ स्री नारायन योगासन में बैटे हैं ये है स्री विंकटेश्वर बाला जी इता है स्री नुवास और लक्षमी जी की बिवाह का ये स्री नुवास कल्यान की दुरुष है जो भगवान मत्स रूप में अवतरित होकर शंक देत्या का सम्हाण कर वेदों को ब्रह्मा को स सुचना दे कर सप्त रूषियों को शात उनकी रक्षा किया क्षीर सागर मंतं में मंदर परवत डोते हुए कुर्म रूपी भगवान दानव आदी हिरन्यक्ष का संहर्ण कर धर्ति का रक्षा करते हुए श्री वराहस रूपी जो दुबारह यानि आदी हिरन्यक्ष ऑर गुश्णु भगवान वामन जी का आवतार लेते हैं तब ही अली चक्रिवर्ति से तिन पाद की जगा मांगता है तो दो पादों में ही 14 लोग समाया जाता है तो तिसरा पाद उसका सर पर रखकर उन्हें वद कर देते हैं और ये दर्शाते हैं वद करते हुए जब विश्णु भगवान परश्राम जी का आउतार लेते हैं तो तभी दुष्ट राजों का समहरन के लिए ये आउतार लिया भगवान ने राम के नाम पर कोशल्या और दशरत की संतान के रूप में आउतार लिया श्री राम जी जब इस्वामित्र के साथ सोय उमर में आते हैं शीता सोय उमर में सिवधनुष को तोड़ते हुए श्री भगवान श्री राम जी भगवान श्री राम और लक्षमन को अ जो वर्द ये थे उसके अनस्वार भगवान वासुदेव बंदी खाना में देवकी वासुदेव को दर्शन देकर बाल रूप में उनको वश हुआ यह जो आप देख रहे हो विश्णु भगवान की कल्यूक के अंत में भगवान स्री कल्की के रूप में पृत्वी पर अवत झातार